नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर। आज हम इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं एक बेहद ही खास जानकारी। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि अगर आप सर्दियों में दही खाने से करते हैं परहेज तो एक बार पहले जान ले उसके फायदे। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। तो चलिए इसके बारे में विस्तार पूर्वक बात करते हैं। दोस्तों, सर्दियां शुरू होते ही लोग ठंडी चीज़ों का सेवन करना बंद कर देते हैं। कुछ लोग इन चीज़ों की लिस्ट में दही भी शामिल कर बैठते हैं। हालांकि दही में लैक्टोबैसिलस आपको सर्दियों में सर्दी जुकाम जैसी परेशानियों से बचा कर रखते हैं। अगर आपको सर्दियों में दही खाने से ठंड महसूस होती है तो आप इसे धूप में बैठकर खा सकते हैं। एक शोध के मुताबिक बात सामने आई है कि सांस की बीमारी यानी अस्थमा जैसी हेल्थ प्रॉब्लम्स में भी दही का सेवन फायदेमंद होता है। आइए पता करते हैं कि दही खाने से शरीर को मिलने वाले और फायदों के बारे में विस्तार से। दोस्तों, दही का सेवन हर व्यक्ति और हर हाल में आपके लिए फ़ायदेमंद सिद्ध होता है। यहाँ तक कि अस्थमा पेशेंट भी इसका सेवन बेझिझक कर सकते हैं। बस ध्यान रखें कि दही का सेवन दोपहर धूप में बैठकर किया जाए। रात के वक्त दही खाने से आपको परेशानी हो सकती है। तो चलिए जानते हैं कि सर्दियों में दही खाने से आपको क्या फ़ायदे होंगे। नंबर एक, विटामिन और प्रोटीन से भरपूर। दही में लैक्टोबैसिलस नाम का गुड बैक्टीरिया पाया जाता है, जो आपके शरीर में बैड बैक्टीरिया को ख़त्म करने में मदद करता है। इसके साथ दही विटामिन, पोटेशियम, मैग्नीशियम और प्रोटीन का भरपूर स्रोत है। संतरे और अन्य खट्टे फलों की तरह दही में भी विटामिन सी पाया जाता है। ऐसे में सर्दी खांसी से बचने और अपने इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए दही का सेवन करते रहें। नंबर दो, बॉडी के पीएच लेवल के लिए फ़ायदेमंद। दही शरीर में पीएच लेवल का संतुलन बनाए रखने में मदद करता है। जिन लोगों को खाने के बाद एसिडिटी और खाना पचाने में तकलीफ होती है, उन्हें खाने से दो घंटे पहले दही का सेवन ज़रूर करना चाहिए। दही आपकी भूख बढ़ाने में भी मदद करता है। नंबर तीन, मजबूत हड्डियाँ। कैल्शियम से भरपूर दही आपकी हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करता है। जो लोग डाइटिंग करते हैं उनके लिए दही का सेवन एक बेहतरीन ऑप्शन है। इसके सेवन से ना केवल आपका पेट भरा रहता है, बल्कि आपके वजन को कंट्रोल में रखने के साथ-साथ वजन बढ़ने से रोकता है। नंबर चार, स्किन और बालों के लिए फ़ायदेमंद। दही का सेवन स्किन और बाल दोनों के लिए फ़ायदेमंद होता है। जहां दही खाने से आपकी त्वचा और बाल हेल्दी रहते हैं, वहीं इसे आप अपने फेस और बालों पर अप्लाई भी कर सकते हैं। डैंड्रफ से परेशान लोगों के लिए दही एक रामबाण इलाज है। तो दोस्तों, ये थे दही खाने और बालों में लगाने के फ़ायदे। तो इन सर्दियों इतनी पोषक चीज़ का सेवन ना छोड़कर इसके भरपूर गुणों का लाभ ज़रूर उठाएं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की खास वीडियो, जिसमें हमने आपको बताया कि अगर आप भी सर्दियों में दही खाने से करते हैं परहेज़ तो पहले जान लें इसके फ़ायदे।
उम्मीद है दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आए। अगर आपको हमारी इस वीडियो में बताई गई जानकारी अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों, मित्रों और संबंधियों से ज़रूर शेयर करें और साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम आपको जल्दी मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.